नमो नमः छात्रों, aas vidyalaya से मैं निधि श्रीवास्तव एक बार फिर से Sanskrit की इस कक्षा में आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। छात्रों, पूर्व कक्षाओं में जटायु शौर्यम जो पाठ है, यह पाठ्यांश आदि कवि वाल्मीकि द्वारा रचित रामायण के अरण्यकांड से लिया गया है। छात्रों, इसमें जटायु और रावण के घमासान युद्ध का वर्णन किया गया है और यह वर्णन उस समय का है जिस समय पंचवटी के घने जंगल में सीता करुण विलाप कर रही थी, यानी चिल्ला रही थी, और उसने पेड़ पर बैठे हुए पक्षीराज जटायु को देख लिया तो उनसे अपनी अपनी बचाव के लिए, रक्षा के लिए उनसे याचना कर रही थी। छात्रों, वे रावण को परदारा स्त्री के निंदा के लिए निंदा भी करते हैं, परदारा अर्थात पराई स्त्री के लिए निंदा भी करते हैं और उसे बुरे कर्म से बचने के लिए भी कहते हैं। परंतु रावण की विपरीत मनोवृत्ति को देखकर वे उस पर भयावह आक्रमण करते हैं। महाबली जटायु अपने तीखे नखों और पंजों के माध्यम से रावण के शरीर में अनेक घाव कर देता है और अपने पंजों के प्रहार से वे उसके बड़े से धनुष को भी तोड़ देता है। टूटे धनुष वाला और मारे गए घोड़ों वाला और सारथी वाला रावण विरत होकर क्या करता है, जमीन में गिर जाता है और वो हारता नहीं है छात्रों। कुछ ही क्षणों बाद वह फिर से क्रोध में अंधा होकर रावण उठता है और जटायु पर प्राण घातक हमला करता है। परंतु पक्षीराज श्रेष्ठ, पक्षी श्रेष्ठ जटायु जो थे वो अपने बचाव में उस पर चोंच से घमासान प्रहार करते हैं और उसके बाएं भाग की दसों भुजाओं को छत विछत कर देते हैं। इस तरह से यह पाठ अंश पाठ्यांशों के माध्यम से यहाँ पर यह स्टोरी बताई गई है। तो छात्रों, इस अध्याय के आगे के भाग अर्थात अभ्यास माला को देखने के लिए आइए देखते हैं हम लोग क्लास नाइन Sanskrit दसवां पाठा जटायु शौर्यम का सप्तमा भाग। अभ्यास भाग एक, प्रश्न नंबर एक, अधोलिखितानां प्रश्नानां उत्तराणि Sanskrit भाषया लिखत। छात्रों, हर अध्याय में पहला क्वेश्चन वही है कि नीचे लिखे गए प्रश्नों के उत्तर को हमको Sanskrit भाषा में लिखना है। तो पहला क्वेश्चन देखिए छात्रों, जटायो पश्य इति का वदति, यानी जटायु देखो यह कौन बोलता है। तो कौन बोलता है छात्रों? वैदेही, है ना, सीता माता। तो देखिए, जटायो पश्य इति वैदेही सीता वदति। सीता को इन ब्रैकेट लिखा है क्योंकि वैदेही और सीता एक ही चीज है।
नाउ सेकंड क्वेश्चन देखिए, जटायु रावणम किम कथयति, यानी जटायु जो है वो रावण को क्या करता है, कहता है, सॉरी, तो देखिए क्या कहता है, क्या कहता है, उसको दूसरी स्त्री को टच करने के लिए मना करता है ना, उसको कहता है उनसे दूर रहो। तो देखिए यहाँ पर आंसर छात्रों, जटायु रावणम कथयति यत् पर स्त्री स्पर्शात् नीचा मति निवर्तय धीरा तत् न समाचरेत यत् अस्य परा विगरेत। यानी वह उसको क्या कहता है कि हे रावण, ये दूसरी स्त्री को स्पर्श करने की नीच बुद्धि <coughs> सॉरी छात्रों, नीच बुद्धि वाली हरकत से अपने आप को रोको। वह छात्रों रावण को कहता है कि अपनी दूसरी पराई स्त्री को छूने के स्पर्श मात्र से नीच मति को अपने आप को रोको, या धीर पुरुष को, धैर्यवान पुरुष को शोभा नहीं देता है, दूसरे पुरुष आपकी बुराई करेंगे तो उस बुराई से बचो, ऐसा रावण को जटायु कहता है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए छात्रों, क्रोध वशात रावणा किम कर्तुम उद्यता अभवत्। क्रोध वशात यानी क्रोध के वशीभूत होकर रावण क्या करने के लिए तैयार होता है? तो आंसर देखिए छात्रों, क्रोध वशात रावणा वैदेहीम वामेन अंकेन संपरिष्वज्य जटायुम तलेन आशु अभिजगान। क्या किया था छात्रों? क्रोध के वशीभूत होकर रावण ने सीता को बाईं गोद में खींचकर जटायु को तमाचे से यानी तलवार की उसके क्या कहते हैं मूठ से जल्दी से प्रहार किया था। कैसा प्रहार? प्राणघातक। ठीक है, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए छात्रों, पतगेश्वर रावण से कीदृशम चापम सशरम बभंजे। पतगेश्वर अर्थात जटायु, तो जटायु को रावण, जटायु रावण को किस तरह से उसके चाप को और धनुष को किस तरह से तोड़ता है? तो कैसे तोड़ता है छात्रों? पतगेश्वरा रावण से मुक्तामणि विभूषितम चापम सशरम बभंज, अर्थात जटायु ने रावण के मोती और मणियों से सजे हुए चाप सहित बाण को और धनुष को तोड़ दिया था, टुकड़े टुकड़े कर डाला था। किससे? अपने चोच के माध्यम से। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए छात्रों, हताश वो हतसारथी रावण कुत्र अपतत। हताश वो यानी मरे हुए घोड़ों वाला, हतसारथी यानी मरे हुए सारथी वाला, रावणा कुत्र अपतत यानी रावण कहाँ पर गिरा था या किधर गिरा था? तो हताश वो हतसारथी रावणा भूमिम अपतत यानी मरे हुए घोड़े और मरे हुए सारथी वाला रावण जमीन पर गिर पड़ा था। ठीक है छात्रों, नाउ सेकंड क्वेश्चन, देखिए छात्रों, उदाहरणम अनुसृत्य ऋणिनी प्रत्यय प्रयोगम कृत्वा पदानि रचयत, यानी उदाहरण को देखते हुए छात्रों ऋणी प्रत्यय का प्रयोग आपको यहाँ पर करना है। छात्रों मैं थोड़ी सी जानकारी दे दूं आपको, ऋणी प्रत्यय जो है वो तद्धित प्रत्यय है, प्रकृति प्रत्यय नहीं है। ठीक है, ये तद्धित प्रत्यय है और तद्धित प्रत्यय जो है वो भाववाचक संज्ञा अर्थात एब्स्ट्रैक्ट नाउन के साथ जोड़े जाते हैं। भाववाचक यानी एब्स्ट्रैक्ट नाउन, तो भाववाचक संज्ञा के साथ में ऋणी प्रत्यय जोड़े जाते हैं। बाकी सारी जानकारी आपको ऋणी प्रत्यय का जो चैप्टर है जो अलग से बना हुआ है उसमें आपको मिल जाएगी। यहाँ पर सिर्फ आपके अध्याय से संबंधित जो भी शब्द है उसको लेकर मैं आपको यहाँ पर ऋणी प्रत्यय का प्रयोग बता रही हूँ। तो देखिए छात्रों, गुण प्लस ऋणी गुणिन, मेन शब्द क्या बनेगा? गुणी। दान प्लस ऋणी दानिन और मेन शब्द बनेगा दानी। उसी तरह से यहाँ पर पहला देखिए छात्रों, कवच प्लस ऋणी क्वचिन, बना शब्द क्या? क्वची। शर प्लस ऋणी शरिण, तो बना शब्द क्या? क्वची। सॉरी छात्रों, यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है, उसको हम लोग देखते हैं। ठीक है छात्रों, ये यहाँ पर थोड़ा सा मैंने सही किया है, उसको ध्यान दे लीजिए। सॉरी, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया। तो शर प्लस इड़नी शरीन बनता है और बना हुआ शब्द शरी होता है। कुशल प्लस इड़नी कुशलीन होता है और बना हुआ शब्द कुशली होता है। नेक्स्ट वन है छात्रों, धन प्लस इड़नी धनिन, बना हुआ शब्द धनी। और दंड प्लस इड़नी दंडेन, बना हुआ शब्द दंडी होता है। तो छात्रों यहाँ पर ये शब्द है इड़नी प्रत्यय के द्वारा प्रयोग किए गए जो आपको बताए गए। नाउ क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए छात्रों, थ्री का का है, रावणस्य जटायोश्च विशेषणानि सम्मिलित रूपेण लिखितानि तानि पृथक पृथक कृत्वा लिखत। यानी रावण और जटायु दोनों के एडजेक्टिव जो हैं वो आपको दिए गए हैं इन मंजूषा यानी इन ब्रैकेट में। आपको वहां से छांट कर नीचे आपको कॉलम पर अलग अलग लिखना है। ठीक है, रावण के कॉलम में रावण के विशेषण पद लिखने हैं और जटायु के कॉलम में जटायु के विशेषण पद आपको लिखने हैं। और यहाँ पर आपको ब्रैकेट में यानी मंजूषा के रूप में चॉइस के रूप में आपको दिए गए हैं सारे शब्द। तो देख लीजिए चॉइस में क्या क्या शब्द दिए गए हैं। युवा यानी जवान, सशर यानी शर यानी चा बाण और सा यानी सहित, तो बाण सहित, वृद्धा यानी बूढ़ा, हताश्व हताश यानी मरे हुए घोड़ों वाला। ठीक है छात्रों, महाबला यानी महाबलशाली, पतक सत्तमा यानी जटायु, सार्था यानी सारथी, भग सारथी के साथ में या सॉरी रथ के साथ में, भग्न धनवा यानी टूटे धनुष वाला, महागृधा यानी महान पक्षीराज श्रेष्ठ पक्षी श्रेष्ठ, खगादीपा यानी भी पक्षी श्रेष्ठ, क्रोध मूर्छिता यानी क्रोध में अंधा, पतगेश्वर यानी जटायु, क्वची यानी कवच, शरी यानी शर, जो धनुष जिसमें रखते हैं। ठीक है, तो नाउ अभी रावण और जटायु के कॉलम में हमको लिखना है। तो रावण के जटायु में पहले हम लोग चुनकर लिखते हैं। रावण कैसा था? जवान था, तो युवा। ठीक है, और जटायु कैसा था छात्रों? बूढ़ा था, तो जटायु क्या हुआ? वृद्धा। Now next one, Ravan जो था वो सारथी के साथ में, रथ के साथ में था तो सारथा, और जटायु महाबलशाली था इसलिए जटायु में महाबला। रावण के घोड़े मरे हुए थे तो हताश हुआ, और जटायु पतक सप्तमा था यानी वृक्ष पर बैठा हुआ था तो पतक सप्तमा। रावण का धनुष टूटा हुआ था तो भग्न धनवा, और जटायु जो था महान पक्षीराज था तो इसलिए महागृधा। रावण क्रोध क्रोध में अंधा था इसलिए रावण के साथ में क्रोध मूर्छिता, और जटायु जो था पक्षियों का श्रेष्ठ राजा था, पक्षी श्रेष्ठ था इसलिए खगादीपा। और रावण में सशरा यानी शर के साथ में यानी बाण के साथ में, क्वची यानी कवच वाला, और शरी यानी शर धनुष। ठीक है, और जटायु पदगेश्वर। तो ये सारे के सारे एडजेक्टिव रावण और जटायु के साथ में यहाँ पर दिए गए थे चॉइस में, जिसको अलग अलग करके मैंने कॉलम में लिखा है। तो छात्रों, यह यहाँ पर अभ्यास माला भाग एक यहाँ पर समाप्त होती है। आपको इसमें कोई भी डाउट है तो आप जरूर से पूछिएगा aas vidyalaya के ऐप को लाइक करके। या आज के इस अध्याय में आपने तीन प्रकार के क्वेश्चन पढ़े। पहला तो Sanskrit भाषा में लिखने के लिए आपको पूर्ण Sanskrit में लिखना था, Sanskrit के प्रश्नोत्तर। दूसरे में आपने पढ़ा इड़नी प्रत्यय का प्रयोग, और तीसरे में आपने जटायु और रावण के एडजेक्टिव पार्ट को पढ़ा। ठीक है छात्रों, तो आपको यह अध्याय कैसा लगा आप जरूर बताइएगा। अगर आपको कोई भी डाउट है आप aas vidyalaya के ऐप्स को लाइक करके क्वेरी में जाकर अपना डाउट पूछ सकते हैं। मैं आपका जवाब जल्द से जल्द दूंगी। तब तक के लिए धन्यवाद छात्रों, नमो नमः।